जापानी बुखार के बढ़ते मामलों को देखते हुए मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग ने जापानी Vaccination कैंपेन शुरू किया है। सरकारी और निजी अस्पतालों में Vaccination की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। Bhopal में 20 सेंटर्स पर ये कार्यक्रम चल रहा है। देखिए Bhopal से सहयोगी आयुषी जैन की रिपोर्ट।
Madhya Pradesh की राजधानी Bhopal के सरकारी और निजी अस्पतालों में आज से जापानी टीकाकरण की शुरुआत हो गई है। मेरे साथ स्वास्थ्य अधिकारी प्रभाकर तिवारी मौजूद हैं, इनसे जानेंगे कि क्या कुछ तैयारियां इस अभियान को लेकर है। सर, एक से एक साल से लेके पंद्रह साल तक के बच्चों को ये टीकाकरण लगाया जाएगा, क्या कुछ सिम्टम रहेंगे, क्या कुछ उपाय?
देखिए, इसमें जो तैयारियां हैं हमारी, हमने अपनी तैयारियां पूरी कर ली हैं। इसके लिए अभी एक साल से पंद्रह साल तक के बच्चों को एक सिंगल डोज इंट्रामस्कुलर वैक्सीन की लगेगी जो पॉइंट फाइव एम एल होगी। इसकी वैक्सीन हमें प्राप्त हो गई है और ये वैक्सीन जो है कोल्ड चेन के थ्रू जहां जहां पर ये वैक्सीन लगेगी, जैसा कि आपने बताया कि लगभग हमारे बीस चिन्हित अस्पताल हैं जिसमें निजी अस्पताल और आ, सरकारी अस्पताल दोनों शामिल हैं। दोनों जगहों पर ये वैक्सीन निःशुल्क लगेगी। निजी अस्पतालों ने खुद से आगे आके इस Vaccination अभियान में शामिल होने की पेशकश की थी, जिसे हम लोगों ने एक्सेप्ट किया है और हम लोग उनको वैक्सीन देंगे। वो अपने स्टाफ से मुफ्त में लगवाएंगे।
सर, Bhopal के कितने Bhopal के कितने प्राइवेट अस्पतालों में ये लगी जा रही है?
ये लगभग बारह प्राइवेट अस्पतालों में ये रहेगी, जिसमें लगभग सभी निजी मेडिकल कॉलेज और बड़े अस्पताल शामिल हैं। इसके अतिरिक्त जहां-जहां भी हमारा रूटीन Vaccination होता है, चाहे वो आंगनवाड़ी हो, चाहे हमारे खुद के स्वास्थ्य केंद्र हो, वहां पर मंगलवार और शुक्रवार को ये वैक्सीन अवेलेबल रहेगी। और इसके बाद एक बार जब ये स्कूल खुलेंगे, क्योंकि आपको मालूम है अभी स्कूलों की परीक्षाएं चल रही हैं और अधिकतर एक साल से पंद्रह साल तक के बच्चे या तो आंगनबाड़ी या स्कूल में जाते हैं, तो वहां पर भी हम इस Vaccination की सुविधा उपलब्ध कराएंगे।
सर, सबसे ज्यादा ये जो बीमारियां हैं जो कम इम्यूनिटी वाले बच्चे होते हैं उनमें जल्दी होती है, बच्चों की इम्यूनिटी के लिए क्या कुछ करने जा रहे हैं?
उनको तो आपने को जानकारी है कि आंगनबाड़ी केंद्रों से ही बच्चे पैदा होने के बाद ही उनको पोषण तत्व मिलते रहें, पोषण आहार मिलता रहे। इसका तो एक बहुत बड़ा ड्राइव होता है महिला बाल विकास विभाग के द्वारा। उसके अंतर्गत कोई भी बच्चा कुपोषित ना हो, ये सरकार की बहुत बड़ी, सबसे बड़ी प्राथमिकता है।
Bhopal के बाद अब कौन से जिले हैं जो जिनमें टीकाकरण की शुरुआत की जाएगी?
ये आने वाले समय में ही बता पाएंगे। अभी तो चार जिलों पे ही अभियान को करने का जो सर्वे है उसके हिसाब से चुना गया है।
आ, बिल्कुल, तो आपको बता दें कि Madhya Pradesh की राजधानी Bhopal में जेई टीकाकरण की शुरुआत की जा चुकी है। आ, मेरे साथ उप मुख्यमंत्री मौजूद थे जिन्होंने बताया कि Madhya Pradesh के Bhopal के बाद अब आगे आने वाले जिलों में भी इस टीकाकरण की शुरुआत की जाएगी और एक साल से लेके पंद्रह साल तक के बच्चों में जो सबसे ज्यादा इन्फेक्शन देखने को मिल रहा है उनमें ये टीकाकरण की शुरुआत की जाएगी। कैमरा साथी राजू बाथम के साथ आयुषी जैन, NDTV.